नमस्कार मैं हूँ आपके साथ स्रिस्टी आप देख रहे हैं नवुदित आइम स्टीड शुरुबात करते हैं आज की बड़ी खबरों के साथ दिल्ली के द्वारका में चलती बस में महिला कॉंस्टेबल से छेड़ चाड़ का मामला सामने आया है छेड़ चाड़ का विरोध करने पर आरोपी ने महिला कॉंस्टेबल के सर पर हेलमेट से वार किया और उतर कर फरार हो गया फिलाल महिला कॉंस्टेबल को गंभीर चोटे आई हैं अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है और पुलेस इस मामले की चार्मेन कर रही है क्रिशी कानूनों के विरोध में दिल्ली की सीमाओ पर डटे किसान गर्मी से दो-दो हाथ कर रहे हैं गर्मी से निपटने के लिए किसान पंखा कूलर का इंतजाम तो कर ही रहे हैं साथ ही पके टेंट भी बना रहे हैं मौसम के बदलाव को देखते हुए किसान इस से निपटने के लिए हर तैयारी कर रहे हैं दिल्ली हिंसा को लेकर दिल्ली पुलिस ने चवकाने वाले रिपोर्ट जारी की है रिपोर्ट की मिताबिक एक साल पहले यानि की 2020 में पुर्वर्टर दिल्ली में छड़प में दिल्ली पुलिस ने 461 गोलिया चलाई थी तो वहीं 4,000 आंसु गैस के गोले दागे थे दिल्ली में एक बर्फिट से कोरोना का ग्राफ बढ़ने लगा है पिछले 24 गंटे में 100 से जादा केस सामने आये हैं तो वहीं केस बढ़ने से एक च्यू मरी जोकी संख्या 1700 को पार कर गई है राष्ट्र राष्ट्र राष्टाने दिल्ली में मौसम बदल रहा है साथ मार्ट से वेस्टरन डिस्टरबेंस की वज़े से सीजन की पहली आंधी और हलकी बुद्दाबादी हो सकती है इस दौरान मौसम बिभाग ने कहा है कि तापमान 30 से 31 डिगरी तक बने रहने की साभामना है फिलाल के लिए सर्फ इतना ही बाकी की देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें नबुदी टाइम्स टीवी हमें दीजिए इज़ासत